नमस्कार दोस्तों, मैं राघव प्रताप स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel technology and invention पे। तो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे आज के वीडियो में। तो हमारे किसी व्यूअर भाई का रिक्वेस्ट आया था हमारे कमेंट सेक्शन में कि sir M I L no load error क्या है, इससे रिलेटेड वीडियो बनाएं। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आज के वीडियो को। तो हम जानेंगे सबसे पहले आज के वीडियो में कि एम आई एल होता क्या है। तो एम आई एल है माल फंक्शनिंग इंडिकेशन लैंप। ये जो लैंप आप देख रहे हैं जो यहाँ बना हुआ है, ये जब भी आपके मीटर सेट में शो करेगा, चाहे गाड़ी आपकी डीजल है, सीएनजी है, बेसिकली ये बी एस फोर से ही ओ बी डी स्टार्ट हुआ था। बी एस फोर में जब हमारी स्टार्टिंग में गाड़ी आई थी तो ओ बी डी नहीं था। ओ बी डी का मतलब है ऑन बोर्ड डायग्नोस्टिक, यानी कि जो डायग्नोस्टिक कोई भी सॉल्यूशन जो हम गाड़ी पे मतलब अगर करते हैं तो उसका जो रिफ्लेक्शन है, यानी कि गाड़ी में कोई भी प्रॉब्लम है तो गाड़ी की प्रॉब्लम के साथ ही ये लाइट आपके मीटर सेट में रिफ्लेक्ट होगी, जिससे कि आपको ये समझ में आएगा कि कहीं ना कहीं हमारी गाड़ी में कुछ प्रॉब्लम है जिसका हमें जल्दी से जल्दी समाधान कराना है। तो ये है कि माल फंक्शनिंग, यानी माल फंक्शनिंग का मतलब होता है किसी भी चीज़ का काम पूर्ण ना करना, यानी कि कोई गाड़ी का सेंसर या कोई भी पार्ट अगर काम कंप्लीट नहीं करेगा तो उसको उस पार्ट की माल फंक्शनिंग कहेंगे, ठीक है। और उसी को इंडिकेट करता है ये लैंप जो हमारा ओ बी डी टू गाड़ियों में डैशबोर्ड पे आना स्टार्ट हुआ था, ठीक है। उसके बाद आगे बात करते हैं कि इस कोड के आने से या इस लाइट के आने से आपकी गाड़ी में क्या, बेसिकली ये इंडिकेशन है, ठीक है। अब वो इंडिकेशन किसी भी सेंसर, यानी कि आपका कैम सेंसर काम नहीं कर रहा है, गाड़ी का क्रैंक सेंसर काम नहीं कर रहा, गाड़ी की स्पीड सेंसर, गाड़ी की परफॉर्मेंस में कहीं प्रॉब्लम है, गाड़ी का कंबशन अच्छा नहीं हो रहा है, एवरेज में कोई इशू आ रहा है, अगर कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम आप फील करते हैं तो आपके साथ साथ ये आपके प्रॉब्लम फील करने के साथ साथ ये लाइट भी आपको डैशबोर्ड में ऑन मिलेगी, जिससे कि आप ये भी समझ पाएंगे कि कहीं ना कहीं हमारी गाड़ी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा माल फंक्शन इंडिकेशन लैंप, ठीक है। फ्रेंड्स, आगे बात करते हैं हम कि जो ये कोड है नो लोड एरर, ये क्यों आता है, कॉज ऑफ रिफ्लेक्ट नो। जब आप कभी आप स्कैनर में देखेंगे या एस एम एल की जो डीजल गाड़ियां हैं जिनमें हमारे मीटर सेट में कोड रिफ्लेक्ट होता था, तो उन गाड़ियों में कभी आपको जीरो छः सौ पचास लिखा दिखा, मतलब उसमें मीटर सेट में लिखा हुआ आएगा कि जीरो छः सौ पचास एरर आ रहा है, ठीक है। लेकिन बेसिकली जब ये कोड आएगा तो आपकी गाड़ी पे इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। गाड़ी पे फ़र्क इसलिए नहीं पड़ेगा क्योंकि ये कोड ही इस चीज़ का है कि जो आपकी एम आई एल लाइट है जो कोड्स को रिफ्लेक्ट करती है, कि यानी कि जब कोई कोड आएगा तो उसके साथ भी ये लाइट रिफ्लेक्ट होती है, तो ये लाइट की सर्किट में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है। अब लाइट के सर्किट से मतलब है कि हमारी वायरिंग हार्नेस, ठीक है, कहीं वायरिंग हार्नेस शॉर्ट हो गई है, कोई वायरिंग कहीं कट गई है जो इसके सर्किट को कंप्लीट करती है, वो वायरिंग कट गई है, पहला कॉज। दूसरा कॉज, या जो मीटर सेट है आपका, जो मीटर क्लस्टर लगा हुआ है जहाँ पे ये लैंप लगा रहता है, तो जहाँ मीटर क्लस्टर में आपको ये लैंप जहाँ लगा हुआ मिलेगा, या तो इस लैंप को ही ख़राब हो गया, मान लो ये लैंप जल ही नहीं रहा है, ये लैंप ख़राब हो गया, फिर भी ये एरर रिफ्लेक्ट करेगा। ये एरर रिफ्लेक्ट करने का मतलब यही है कि आपका जो ये लैंप है, ये लैंप की सर्किट ख़राब हो गई है, ये लैंप जल नहीं पा रहा है, ये रिफ्लेक्ट नहीं कर पा रहा है कि आपकी गाड़ी में कहाँ प्रॉब्लम है, इसके रिगार्डिंग ही ये एरर कोड है, ठीक है। तो आप इसको आसानी से चेक कर पाएंगे जब आप देखेंगे कि या तो वायरिंग हार्नेस वायरिंग हार्नेस से रिलेटेड है, या ईसीयू का कोई ग्राउंड लूज हो गया है, ठीक है, उसकी वजह से भी ये लाइट नहीं जली, या फिर मतलब इसकी एलईडी का बल्ब ही ख़राब हो गया अंदर वाला, या फिर कोई सर्किट में या वायरिंग कहीं कट गई है, या मीटर के पीछे जो प्रिंट प्लेट सर्किट होता है, कई बार मोस्टली केसेस में ये होता है कि उसमें जो सर्किट में ग्राउंड होता है ना, ग्राउंड की जगह होती है, वो जगह जब हमारी डैमेज हो जाती है, यानी कि वहाँ से ग्राउंड मिलना इम्प्रॉपर हो जाता है, तब भी ये लाइट हमारी जलना बंद हो जाती है और ये जीरो छः सौ पचास नो लोड एरर कोड हमें M I L no load error code दिखना स्टार्ट हो जाता है। तो बेसिकली ये था हमारे आज के वीडियो बनाने का पर्पज़ कि हम आपको इस वीडियो के माध्यम से ये बता पाएँ कि जो हमारा एरर कोड है जीरो छः सौ पचास नो लोड एरर किससे रिलेटेड है। तो ये था हमारा आज का वीडियो। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। Thank you friends, thank you very much.